आपस्ट और दोस्तों अगर आप किसी के कॉल को रेकोर्ड कर देते हैं रेकोर्ड करने के बाद दोस्तों वो कॉल रेकोर्डिंग जो है आपको शोही नहीं होते तो कैसे आप इस प्रॉब्लेम को सौल्व कर सकते आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉलुशन बताने वाला हूँ ठीक है जानने के लिए दोस्तों वीडियो के सारां तक बने रहेए सारे साथ दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पेसा कामाना चाते हैं तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है अगर call recording शोर नहीं हो रहा है तो सबसे पहले तो आप प्लेश्टोर में जाईए phone service search कीजिए उसको open करके update कर दीजिए update करने के बाद आपको back करना है setting पर जाना है scroll down करके apps and notification को open करना है और उसके बाद see all apps पर click करना है और यहाँ पर आपको search करना है phone service ठीक है आपको यहाँ पर search करना है phone service और उसके बाद आपको यहाँ पर यह option मिलेगा storage and cache and then इसके storage को clear कीजिए clear storage पर click करके ok कर देना ठीक है उसके बाद make sure सारे permissions इसके allow रहे सारे permissions allow करने के बाद बेक करे mobile को restart कर दीजिए और उसके बाद अपने phone dialer को open कीजिए उसके बाद दोस्तों मैं आपको यहाँ पर show करके बता हूंगा कि कहाँ पर आपको मिलेगा ठीक है कि कहाँ पर आपको यहाँ पर मिलेगा call recording तो मैं जाता हूं यहाँ पर आपने एक नंबर पर उसके बाद यहाँ पर क्लिक करना है call history ठीक है उसके बाद आपको मिल जाएगा listen to recording तो यहाँ पर यह हो गया दोस्तों आपका problem solve अमीद करते हैं आपको वीडियो पतने होगा थैंक्स फूर आचिंग